दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं भरी दोपहरी में बकरियों को चरते हुए, तो ये चर तो रही है लेकिन इसके साथ कोई और चर रहा है और ऐसे ही मेहनत बकरी पालन में आपको करना पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है और बहुत सारे लोग जो है सोचते हैं कि हम दिल्ली, मुंबई या गल्फ़ कंट्रीज से रह के और बकरी पालन कर लेंगे, तो ऐसी बात नहीं है। बकरी पालन में जो है ऐसी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। आपके पास लाख रुपए भले ही हो, लेकिन मेहनत अगर इस तरह करेंगे तभी जाके एक अपेक्षित सफलता बकरी पालन में आपको मिलेगी। और साथ ही इस वीडियो से आप ये सीख सकते हैं कि लोग बकरी पालन में कहते हैं कि बकरी पालन से कैसे कमाई की जाए, लेकिन आज आप इस वीडियो से सीख सकते हैं कि एक ब्रीडर से भी आप अच्छा खासा कमाई अपने फार्म में कर सकते हैं। आज की वीडियो बकरी पालन से संबंधित रहने वाली और आप एक ऐसे युवा से मिलने वाले हैं जिनके पास बकरी पालन में एक अच्छा अनुभव है। जानवरों की संख्या देखकर समझ सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं कि बकरी पालन यहाँ जो चल रहा है वो किस दिशा में चल रहा है। तो काफ़ी अच्छी जानकारी आपको मिलने वाली है। पूरा गणित आप आज बकरी पालन का समझेंगे, साथ ही और किस चीज़ के ये फार्मिंग कर रहे हैं आपको तमाम जानकारी आगे वीडियो में मिलने वाली। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
सर आशुतोष भी आपका भी बहुत बहुत हमारे फार्म पर स्वागत है। पिछली बार भी आप आए थे तो वीडियो देखे थे, तो उस टाइम तो बकरियों की संख्या मोटा मोटी बहुत ही कम था, लेकिन हम आपसे वादा किए थे कि अगली बार कुछ न कुछ हम बढ़ा के दिखाएंगे।
कम थी बिल्कुल, इस बार अच्छी संख्या है।
हाँ, तो इस बार कम से कम ज़्यादा अच्छी तो नहीं, लेकिन आठ बच्चा का बढ़ोतरी हुआ है और तो खरीद बिक्री चलता है वो चल ही रहा है।
हम्म। अभी देख रहे हैं कि पूरे एकदम भरी दोपहरिया में जो है आप लोग मतलब मुर्गी पालन फ्री रेंज में करते हैं, आप बकरी पालन फ्री रेंज में कर रहे हैं।
हाँ, हमारे पास मुर्गी पालन और बकरी पालन जो भी है फ्री रेंज में ही है, क्योंकि इससे क्या होता है कि कॉस्ट कटिंग हो पाता है। थोड़ा सा समस्या तो आता है, मेहनत तो लगता है, लेकिन जो पूंजी की कमी है उससे किसी न किसी तरह मेंटेन हो पाता है। मतलब कहना है यही है कि मतलब टिकाऊ रह पाइएगा।
हम्म,
और बरसात के पहले तक हम भी सोच रहे हैं कि स्टॉल फीडिंग पर लेके चले आएँ, चूँकि चराई में बहुत समस्या आ रही है, चूँकि बकरियों की संख्या धीरे धीरे बढ़ ही रही है और बढ़बे करेगी।
हम्म, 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 बिल्कुल।
और हेल्थ में भी थोड़ा सा कुछ न कुछ कमी आता है चराई पर रहने से, तो स्टॉल फीडिंग पे रहेगा तो फिर दाना, हरियाली फॉडर, ग्रीन फॉडर ये सब देने में थोड़ा सा आसानी हो जाएगा, तो समय का भी कुछ न कुछ बचत होगा। तो इस सब पर भी काम चल रहा है।
तो आप जैसे कह रहे हैं कि अभी कुछ समय के बाद जो है उसको स्टॉल फीड पे ले आएंगे, अभी कंप्लीट रूप से आपकी बकरियां चराई पे हैं, तो एक तरह से समझ सकते हैं कि फीड कॉस्ट बहुत कम खर्च फीड कॉस्ट पे हो रहा है। लेकिन जब आप स्टॉल फीड पे रखेंगे तो आपको बहुत सारा मैनेजमेंट करना पड़ेगा, जैसे कि आप बता रहे हैं ग्रीन फूडर वगैरह का व्यवस्था करना पड़ेगा, तो ये सब खर्चे बढ़ेंगे, तो उसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे?
उसका मैनेजमेंट जैसे आप आएँ तो देखें कि खेत पूर्ण रूप से जुताई हो चुका है, तो इसमें नेपियर लगाने का प्लान है और नेपियर तीन महीना चार महीना तक कटिंग के लिए हो जाएगा।
बिल्कुल। हम्म।
और कुछ न कुछ हरियरी हम आज भी लगाए हुए हैं, जैसे एक नया घास है दशरथ घास, वो हम रोप चुके हैं तो दो महीना में काटने लायक हो जाएगा।
हम्म तैयार हो जाएगा बिल्कुल।
और बजरा है, जिनोरा है, अभी सीजन जो है गर्मियों में वो सब भी कटिंग हो जाएगा, तो बरसात के पहले हम इस रूप को मेंटेन कर लेंगे। और जो भूसा का ख़रीदारी है वो भी करीब करीब पूर्ण रूप से कर लिया जाएगा, ताकि छः महीना का जो है या चार महीना का जो बकरिया के खिलाने का जो बरसात में और ठंडी के मौसम में जब धूप नहीं निकलती है उस समय को मेंटेन करने के लिए विधि व्यवस्था दो तीन महीना में बना लिया जाएगा।
अभी आप जैसे बातचीत के क्रम में बताया कि द नौ मेमने जो है दस दिन के भीतर है उसके बारे में बताइए।
नौ मेमना जैसे बाबा जी के पास से हम बरबरी का ब्रीडर लेके आए तो सब एक ही ड्यूरेशन के टाइम में बकरियां चूँकि सब इंतज़ार कर रही थी, मेरे पास इंसेमिनेशन का व्यवस्था नहीं था, तो लेके आए तो सब बकरियां परिपक्व थी, तो सब करीब करीब पाँच से दस दिन के अंदर मीटिंग कर ली।
हम्म हम्म क्रॉस करो। हम्म
तो इसका रिजल्ट ये रहा कि हमको दस दिन के अंदर अंदर पाँच बकरियों से नौ बच्चा मिला। तो नौ में एक बच्चा किसी कारण डैमेज हो गया, आठ तो मेरे पास जीवित रूप से है।
अभी अभी जो बात करें संख्या टोटल बड़े छोटे मिलाकर कितने हैं?
बड़ा छोटा मिला के टोटल संख्या छब्बीस है।
अभी जैसे 26 है तो अभी जो आप कह रहे हैं कि उसको फिर से हम पूरा व्यवस्थित तरीके से स्टॉल फीड पे लाएंगे तो उसके लिए थोड़ा जगह भी चाहिए, तो क्या उसको इसी में व्यवस्था करेंगे या कहीं क्या करेंगे वो बताइए।
जगह के लिए पीछे बनाया हुआ है, तो बस इसी को सेट निर्माण कर देना है। हाफ बना हुआ है, हाफ को फुल में परिवर्तित कर देना है, तो उसी में पूरा स्टॉल फीड का जो भी विधि व्यवस्था खिलाने पिलाने पानी पीने का है वो सब मेंटेन किया जाएगा।
वो इसलिए मैं कहा क्योंकि अभी फिर से बकरियां जो हैं वो प्रेग्नेंट होगी, तो प्रेग्नेंट होगी तो आने वाले समय में वो दो तीन चार महीने में और बच्चे आ जाएंगे।
हाँ, दो तीन चार महीना में मेरा आशा है कि चालीस को हम पार कर जाएंगे, या ईश्वर चाहे तो पचास को भी प्राप्त करें, लेकिन चालीस तो पार करना एकदम स्वाभाविक है कि चालीस क्रॉस कर जाएंगे।
तो जो इस साइड पीछे साइड जो है अभी लगभग आधा बन गया, बस ऊपर से थोड़ा सा और बढ़ा के शेड वगैरह बना देंगे, तो इसी में और सारी बकरियां जो हैं आप उनको ट्रांसफ़र कर देंगे।
हम्म, इसी में ट्रांसफ़र कर देंगे, इसी में खिलाने पिलाने का व्यवस्था बना दिया जाएगा।
कुल मिला के इतने दिनों का अगर आपके पास अनुभव जो आया है उसके आधार पे आप बताइए बकरी पालन कैसा लग रहा है?
मेरे हिसाब से तो बहुत बढ़िया है, चूँकि कम पूंजी का बहुत बढ़िया व्यवसाय है और कम पूंजी है तो भी इस व्यवसाय को व्यक्ति कर सकता है। न तो आज के ज़माना में व्यवसाय करना बहुत ही स्ट्रगल का काम है। एक तो पूंजी आप उत्पादन कर नहीं सकते हैं कहीं से, और करेंगे तो इतना कम पूंजी में धंधा कौन सा होगा, बहुत सा समस्या है। तो मेरे लिए तो बहुत कम पूंजी का एक बहुत बढ़िया विकल्प है, जिसको बकरी पालन करके आप जीविका उपार्जन कर सकते हैं।
दोस्तों एक चीज़ और मैं बता दूं, इसके पहले वाला वीडियो जो है वो आप जाके देख सक देख सकते हैं। वीडियो में देख सकते हैं कि चंदन जी काफ़ी अच्छा काम कर रहे थे, लेकिन जब कोरोना जैसी महामारी देश के अंदर आई तो बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ और काफ़ी नुकसान हुआ, उसमें इनको भी नुकसान झेलने को मिला। और ऐसी स्थिति थी कि पैसे नहीं थे, फिर कोई काम शुरू करे तो कैसे करे, लेकिन धीरे धीरे अपने दिमाग का इस्तेमाल करके और आज अच्छे स्थिति में पहुँचे हैं। कहने का मतलब ये है कि आपके पास अगर पैसे नहीं है तो थोड़ा सा अपने स्किल का सही इस्तेमाल कर लेंगे तो आपके पास अगर स्किल है तो कोई भी काम आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं। क्या मैं सही कह रहा हूँ सर?
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, चूँकि उम्र पैंतीस साल का हो गया है तो पैंतीस साल का तो कुछ न कुछ अनुभव रह रहा होगा। तो हम लोग इससे पहले ट्रांसपोर्ट लाइन में काम किए, गाड़ी घोड़ा भी खूब चलाए, दिल्ली पंजाब भी खूब घूमे और लास्ट जाते जाते हम लोग एक बिहार सरकार का योजना था नल जल योजना, उसमें करीब करीब हमने लेबर रूप से काम स्टार्ट करके मिस्त्री रूप में भी काम किया, फिर जाके ठेकेदारी तक का काम किया। उस टाइम करीब करीब दस बीस लेबर मेरे अंडर में वर्क करते थे और अचानक कोरोना आने से हम खुद बेरोजगार हो गए तो लेबर का क्या देखना है। तो कुछ दिन डिप्रेशन में रहे, साल भर मोटा मोटी डिप्रेशन में रहे। उसके बाद कर्ज बहुत ओवर हो गया था, कर्ज को मेंटेन किए, फिर धीरे धीरे पूंजी जुटाते हुए एक नया उद्यम जो चालू किए हैं, जो आपके सामने दिख रहा है, जिसमें बकरी पालन, मुर्गी पालन, मछली पालन और थोड़ा बहुत खेती मिला जुला है, तो यही सब चल रहा है।
बिल्कुल। तो ये सब जो पैसा जो आप लिए थे ये सब ख़त्म हुआ या अभी भी है आपके ऊपर कर्ज?
अब करीब करीब ख़त्म समाप्ति की ओर है, क्योंकि आप कर्ज लिए हुए हैं तो एक बैग तो ख़त्म नहीं हो सकता है, चूँकि लेना है देना है लेना है देना है। तो अब ये स्थिति है कि पहले से बहुत राहत है और धीरे धीरे समाप्ति की ओर कर्ज है, तो फिर आगे अपग्रेडिंग का एक मौका फिर से हमको मिलेगा।
एक लेमन क्वेश्चन होता है कि ज़्यादा बातों को समझना नहीं पसंद करते, सीधे जानना चाहते हैं कि कितना प्रॉफिट हो रहा है। तो अगर उनकी भाषा में हम बात करें तो लगभग अगर महीने का कितना प्रॉफिट कर ले रहे हैं?
आज के डेट में हमारे पास पंद्रह से बीस हज़ार का एक्यूरेट पर मंथ इनकम आ रहा है।
इस फार्म से आ रहा है।
हाँ, इस फार्म से आ रहा है, लेकिन यहाँ तक पहुँचने में बहुत सा टाइम लगा है, बहुत सा इफिशियंट लगा है, काफ़ी संघर्ष करना पड़ा है।
काफ़ी संघर्ष करना पड़ा है।
तो आप अगर सिर्फ इतना देखना चाहते हैं कि चंदन जी फार्म चला रहे हैं, पंद्रह से बीस हज़ार कमा रहे हैं, तो सिर्फ इतना देख के नहीं चलना पड़ेगा। दो साल हमने कितना इसमें पूंजी लगाया, कितना संघर्ष किया, कितना हमको नुकसान हुआ, उस सबको भी आपको समझ बूझ के काम को करना होगा। सिर्फ आप एक चीज़ नहीं देख सकते हैं कि फ़ायदा देख लिए और उसका डिसएडवांटेज नहीं देखे तो
और यही और यही कारण है कि लोग फंस जाते हैं।
हाँ, तो यही कारण है कि लोग फंस रहे हैं। तो नहीं, आप हमारा जो भी विधि व्यवस्था देख रहे हैं, इसके पर्दा के पीछे बहुत से चीज़ें हैं जो छुपी हुई है, जो हम आपको दिखा भी नहीं पाएंगे, क्योंकि 10-15 मिनट के वीडियो में हम कितना आपको बता पाएंगे।
जी।
तो इसके लिए आपको प्रॉपर मिल के आधा घंटा एक घंटा टाइम दे के सारे चीज़ को समझना पड़ेगा, तब जाके आप बढ़िया से उद्यम को स्थापित कर पाइएगा।
बिल्कुल। तो दोस्तों दो इनका संघर्ष है और तब जाके बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को किए हैं। तो आज पंद्रह से बीस हज़ार रुपये गांव में रहकर कमा रहे हैं और अगर इतना आ रहा है तो गांव में आराम से रह सकते हैं। शहर में जैसे कोई रेंट वगैरह का तो टेंशन है नहीं कि अपना मकान है सब कुछ तो कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी इतना इस स्थिति तक पहुंचने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ा है। और जब आप मिलेंगे चंदन जी से, तो चीज़ों को और अच्छे तरीके से ये आपको बता पाएंगे और तब आपको समझ में आएगा। एक चीज़ और बताइए, जैसे आप जब फार्मिंग शुरू किए थे बकरी पालन का, तो कोई ट्रेनिंग वगैरह तो आपके पास था नहीं, कैसे सब कुछ सही चल पड़ा?
नहीं, मेरे सब कुछ सही सही चल पड़ा कि एक तो बेरोजगार व्यक्ति हैं, काम तो कहीं है नहीं, और स्थिति ऐसा था कि कहीं काम मिल नहीं सकता था, क्योंकि कोरोना का असर था, सब जगह लॉकडाउन था, दिल्ली पंजाब के लिए भी समस्या बहुत गंभीर थी। और ऐसा लगा कि अब अपना ही कुछ किया जाए, क्योंकि कोरोना ने एक चीज़ सिखा दिया था हमें कि अगर दिल्ली पंजाब गए हैं, बहुत बढ़िया कमा रहे हैं, तो एक झटका में लोग लाख लाख रुपया पर मंथ कमाते हुए भी बेघर हो गया था, बेरोजगार हो गया था। तो इस चीज़ को देख के हमको समझ में आया कि अब जो भी करना है अपना धंधा करना है, चाहे किसी भी तरह का संकट हो तो मेरा पाँच हज़ार ही आए, कम से कम आए, वो बंद ना हो।
गांव में ही करना है। बिल्कुल।
तो ये झटका के बाद हमने इस काम को स्टार्ट किया और घर से भी मदद मिला, सब जगह से मदद मिला। और हम किसी को भी कहना चाहेंगे कि पाँच लाख आपको लगाना है एक बार पूंजी, तो एक ही बार ना लगाएं, उसको दस डिवाइडेंट करके दस भागों में करके लगाइए।
धीरे धीरे।
हर चीज़ को पहले कीजिए, तीन महीना उसको सीखिए समझिए, छः महीना सीखिए समझिए, फिर अगला इन्वेस्टमेंट कीजिए, फिर उसको उतना पर मेंटेन कीजिए कि उतना आपसे हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, फिर उसके बाद फिर री इन्वेस्टमेंट कीजिए।
बिल्कुल।
तो इस तरह से चीज़ों को करते जाइएगा, समझते जाइएगा, तो आप सफलता की सीढ़ियों को चढ़ पाइएगा। और एक एक तुरी भावुक चीज़ों को पकड़ के, लुभावना चीज़ों को पकड़ के सोचिएगा कि हम फार्मिंग कर ले, तो ऐसा कोई ये धंधा है नहीं। इसमें हर कदम फूक फूक के चलना है, सबको समझते बुझते हुए अपने आप को मेंटेन रख के चलना पड़ेगा, तभी जाके आप सफलता के सीढ़ियों को चढ़ पाइएगा।
हम्म,
और शुरू से लेके मोटा मोटी गर्मी के दिनों में बाबा का मेरा मुलाकात करीब करीब एक साल पहले इन्हीं दिनों हुआ था। उसके बाद से बाबा का सपोर्ट हमारे पास बहुत बढ़िया रहा, बाबा बहुत बढ़िया ढंग से हमको सपोर्ट करते रहे।
हम्म, हम्म,
इसके पहले भी हम बाबा का वीडियो दो चार बार देखते थे, लेकिन जाने का फुर्सत नहीं मिला तो जा नहीं पाए।
हम्म,
लेकिन जब से संजोग बस मुलाकात हुआ उसके बाद से दो तीन बार गए। बाबा भी मेरे पास करीब करीब पाँच छः बार फार्म पर आ गए हैं देखने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, बकरियों को स्थिति जानने के लिए। तो इनका हमारे ऊपर बहुत बड़ा सपोर्ट रहा है। और सफलता का एक कदम कहा जाए तो बाबा का बड़बड़ी दिया हुआ ब्रीडर भी हमारे पास आया तो एक इनकम का अलग से साधन बना हुआ है।
उसके बारे में भी बात करेंगे कि कै-, लोग बकरी से पैसा कमाते हैं लेकिन ये ब्रीडर से पैसा कमा रहे हैं, तो अभी आगे बात करते हैं। उससे पहले बाबा को बुलाना चाहते हैं क्योंकि हम भी जब आ रहे थे तो रास्ते में ये कुछ, ए, वेटनरी का जो है दवा वगैरह जो होता है वही ले रहे थे, तो आज हम बोले कि चलिए आप ही के शीशे के पास चल रहे हैं, तो आज बाबा भी आए हैं, बाबा का स्वागत करते हैं अपने चैनल पे। सर हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है आशुतोष जी भरी दोपहरी में। और चंदन जी तो चरा ही रहे हैं बकरी और हम लोग भी चल रहे हैं घूमते घूमते।
तो अभी हम जैसे आ रहे थे तो हम देखे कि आप भी यहीं पालीगंज में मिल गए, तो हम बोले चलिए थोड़ा मिल लिया जाए उनसे। तो ये बताइए कि जैसे इतने दिन से चंदन जी कर रहे हैं तो कैसे जाए कि हाँ अगर देखा जाए कि कैसा फार्म चल रहा है तो एक गुरु की हैसियत से आप क्या कहेंगे?
मैं तो यही कहूँगा कि अगर कोई भी नया युवा पीढ़ी अगर इस काम को करना चाहता है तो जैसे ये कहते हैं हर एक बात में कि टिके रहना है, तो ये टेस्ट मैच है। शुरुआती दौर पे टेस्ट है, वनडे के चक्कर में बताइए, टेस्ट मैच पर राहुल द्रविड़ की तरह टिके रहिए, इक्का दुक्का रन बनता रहेगा और मुनाफा होता रहेगा। और इनका तो समेतिक समेकित फार्मिंग है, मुर्गी से, अंडे से, मछली से, बकरी से।
मछली से।
और फिर इनको एक नया जरिया हम इनको सुझाव दिए कि आप ब्रीडर रखिए, लोग दुल्हिन बाज़ार पालीगंज से मेरे पास आते हैं तो इसको ट्रांसफ़र हम आपके पास कर देंगे और उससे भी आपको एक ब्रीडर से तीन सौ रुपया, ढाई सौ रुपया, शुरुआत में थोड़ा दो ढाई सौ रुपया देगा लोग, लेकिन बाद में तीन सौ रुपया का रेशियो आपको मिल जाएगा। और ऐसा ही हुआ, बहुत अच्छा इनका कारोबार चल रहा है, हम संतुष्ट हैं।
इसके बारे में ही थोड़ा सा अभी विस्तार से बताइए। जैसे बहुत लोग बकरी पालन में कहते हैं बकरियों से इनकम, लेकिन ये जो अभी बताए चंदन जी तो बहुत अच्छा लगा कि ब्रीडर से इनकम कर रहे हैं, तो आप ही विस्तार से बताइए कि क्या है ये।
देखिए सर, हर कोई अब अच्छा कपड़ा, अच्छा मकान, अच्छा रहन सहन खोजता है। तो बकरी के दुनिया में भी अच्छे अच्छे ब्रीड हैं, ये तो सबको ही जानते हैं। सबको अच्छा लगता है कि मेरा भी बकरा अगर खस्सी पाले हुए हैं तो चालीस के जी पचास के जी का हो जाए, सुंदरता में हो।
बिल्कुल।
जैसे कि हमारे धरती पे मुसलमान भाई लोग जो हैं, उनका एक कुर्बानी का बहुत अच्छा त्यौहार होता है।
हम्म,
उस त्यौहार में सुंदर से सुंदर बकरे की चाहत होती है।
बिल्कुल।
उसको लोग साल भर छः महीना पहले से उसको अपना परिवार की तरह उसको हैंडल करते हैं, पालते हैं और उसकी कुर्बानी देते हैं।
जी, पालते हैं।
तो वहाँ पे जहाँ सुंदरता की बात आती है तो बिना अच्छे ब्रीड में सुंदरता नहीं है।
हम्म,
ये हमने छः साल में झेला है। ब्लैक बंगाल बकरी है, ठीक है, मटन अच्छा है, उसका स्वाद अच्छा है, लेकिन जहाँ तक सुंदरता की बात है उतना कलर नहीं आता है। उसके लिए हमें बाहरी ब्रीड की सहारा लेना पड़ता है, जिसमें बरबरी जो है ब्लैक बंगाल का मैचुअल ब्रीड है।
बिल्कुल।
तो वो ब्रीडर मेरे पास था, मेरे किसी काम का नहीं था, क्योंकि मेरे पास सभी बड़ी ब्रीड की बकरियां हैं। तो मैं इनको सजेशन दिया कि आप बरबरी का ब्रीडर ले जाइए और ख़ुद का भी मैटिंग करवाइए, और लोगों के इलाके में तो ब्लैक बंगाल ही है, जो ही आपके पास अच्छा ब्रीडर देखेगा लोग ज़रूर आएगा।
बिल्कुल।
तो कुछ आपके थ्रू आएंगे, कुछ हमारे थ्रू आएंगे, और ब्रीडर से आपका मुनाफा अगर महीना में दस ब्रीडर भी, दस मीटिंग भी हो जाता है तो दस तीन का तीन तीन हज़ार रुपया आपका महीना में रखा हुआ है। तो इस तरह से आपका आय का एक साधन बन जाएगा।
तो, तो ये एक एक्स्ट्रा इनकम हो गया।
हाँ, एक्स्ट्रा इनकम हो गया। और जीरो पे खर्च है इनका, चराई पे है। हम तो देखे, हमने इनको दिया था जो ब्रीडर लगभग सत्रह अठारह के जी या बीस के जी के लमसम होगा। अभी अच्छा ग्रोथ है, इनके पास भी आए हुए छः महीना हो गया उसको, अभी पच्चीस के जी से प्लस में जा रहा है।
जी।
अच्छा हष्ट पुष्ट है, कोई दिक्कत नहीं है।
और जैसे चंदन जी और मछली पालन भी कर रहे हैं, मुर्गी पालन भी कर रहे हैं, तो उसमें क्या कैसे इनकम का स्रोत आपने जनरेट किया वो बताइए।
हमारे पास जैसे हम पालीगंज के बिल्कुल बाज़ार में बसे हुए हैं और मेरा फार्म भी बिल्कुल पालीगंज के मतलब रईस इलाका में स्थापित है। तो इस वजह से हमारे पास जो मछली हो, अंडा हो, मुर्गी हो या फिर मटन हो, ये टोटली का टोटली रिटेलर भाव से बिकता है। तो हमारे पास बिक्री के लिए कोई समस्या है नहीं। तो मछली भी हम खुदरा रेट में ही रोहू कतला मोटा मोटी अढ़ाई सौ रुपये के जी के हिसाब से बेच लेते हैं। अंडा भी सब रिटेलर रेट में बढ़िया दाम में बिक जाता है और मुर्गा भी बढ़िया दाम में निकल जाता है। तो मेरे पास बिक्री से संबंधी कोई समस्या नहीं है। हाँ, मेरे पास तो स्टॉक कम रहता है।
बिल्कुल। तो दोस्तों देखिए, ये होता है मार्केटिंग स्किल। समय तो लगा लेकिन अपना मार्केट ये खुद बनाए और आज मान लीजिए कि यहाँ गांव में रहते हुए मुर्ग जो मुर्गी पालन ये किए हुए हैं, लगभग अभी जो आए हुए थे 400 केजी आपने दिया।
हाँ, चार सौ रुपये पर के जी के हिसाब से मुर्गी लेगा। तो इसी तरह बिकता है, कोई पाँच के जी, कोई दस के जी, कोई दो के जी, जिसके पास जिस हिसाब से कंजप्शन है उस हिसाब से अपना ले जाते हैं।
तो ये स्थिति है इनके फार्म की। और ऐसे ही हम ऐसे ऐसे युवाओं से मिलाने का मतलब ये रहता है, मेरा ध्येय ये रहता है कि आप कुछ सही इन्फॉर्मेशन, आज जो यूट्यूब पे बहुत सारे भ्रामक वीडियो पड़ जाते हैं और लोग फंस जाते हैं, तो ऐसे ऐसे लोगों को देख के आप सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। आप दोनों का समय देने के लिए और जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष जी, जो हमारे जैसे लोगों की बात को दुनिया में फैलाने के लिए और सही मार्गदर्शन का जरिया आप लोग हैं। सोशल मीडिया, सोशल मीडिया तो बहुत है, लेकिन जो हकीकत को बयां करे, किसी के दबाव में ना आए, तो ऐसी जानकारी लोगों तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हम यही कहना चाहेंगे युवाओं से कि भ्रामक वीडियो से बचिए और सही चीज़ों को तहकीकात करके समझ बूझ के मार्केटिंग को भी समझते हुए और जहाँ जहाँ फार्मिंग हो रहा है वहाँ जाके अपने से निरीक्षण कर लीजिए, आँखों देख के फिर काम को स्टार्ट कीजिए। सिर्फ वीडियो देख के सफलता मिलना संभव नहीं है। तो फार्म घूमिए, सफल जो फार्मर हैं जो चला रहे हैं बकरी फार्म, समेकित कृषि प्रणाली सिस्टम, तो वहाँ जाके घूमिए, देखिए, समझिए, फिर जाके अपना डिसीजन लीजिए।
बिल्कुल काफ़ी अच्छी बात चंदन जी ने बताई है। दोस्तों आशा ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। यहाँ आकर चीज़ों को और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, बूझ सकते हैं और इस तरह के फार्मिंग के मॉडल को अपना सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.